हेलो my dear friend, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाला है। आज के वीडियो में मैं आपको मॉर्निंग सेटअप देना बताऊंगी, एक एक कैंडल पढ़ना बताऊंगी और किन रूल्स को ध्यान रखते हुए आप कैंडल्स को पढ़ें और मॉर्निंग में एक बढ़िया प्रॉफिट ले सकें। सुबह की ट्रेड ही मार्केट में मोस्टली जो है मोमेंटस होती है और लोग उसके बाद जो है मार्केट से निकल के अपना और काम धंधा करना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं। जो लोग ये चाहते हैं कि मार्केट में हम सिर्फ पंद्रह मिनट या आधा घंटा दें और अच्छा प्रॉफिट कमा के चले जाएं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसी तरह के मॉर्निंग सेटअप के वीडियोस मैंने अपने चैनल पे और भी डाल रखे हैं, कृपया आप उन्हें भी चेकआउट करें। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल. अगर कंटेंट अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल कीजिएगा सब्सक्राइब अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो। इसके लिए मैं आपको देखिए तीन रूल्स बताना चाहूँगी जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत सारे एग्जाम्पल्स बताऊंगी, क्योंकि ऑप्शंस में जितने ज़्यादा एग्जाम्पल्स आपको पता होंगे उतना ही आपको चीज़ें समझ में आएंगी, क्योंकि हर तरह हर रोज़ का चार्ट अलग है, हर रोज़ आपको देखने को मिलेगा किस तरीके से आपको समझना चाहिए। देखिए सबसे पहला रूल जो लोगों को पता है वो कृपया दो मिनट के लिए वीडियो को आगे कर सकते हैं या इसे देख सकते हैं। मेरे दो ही रूल्स हैं मेनली, मगर इस वीडियो के लिए मैं आपको एक और रूल बताऊंगी। देखिए सबसे पहले जो मैं आपको रूल बताना चाहती हूँ, ये जो दो कैंडल्स गिरी हैं ये बहुत ज़्यादा पॉइंट्स की कैंडल हैं, कोई छोटी मोटी कैंडल्स नहीं है। मैं आपको यहाँ पे मेज़र करके दिखा देती हूँ कि ये कितनी बड़ी कैंडल्स हैं। ये देखिए ये दो कैंडल्स गिरी हैं, ये देखिए आपके सामने है, 209 पॉइंट्स की कैंडल है। तो आप बताइए खुद कि अगर आपने 209 पॉइंट का या 200 का या 150 पॉइंट का भी प्रॉफिट कमाया होगा या 90 पॉइंट का भी प्रॉफिट कमाया होगा, तो क्या आप ये ग्रीन कैंडल जब यहाँ से यहाँ तक ही आई होगी तो निकले होंगे, नहीं निकले होंगे? तो इसका मतलब किसी सेटअप के थ्रू अगर किसी ने यहाँ पे पुट लगाई है तो वो ऑब्वियसली यहाँ तक आने में मार्केट से आउट हो चुका होगा, नहीं हो चुका होगा, हो चुका होगा। दैट मीन्स यहाँ पे उसका कोई पैसा नहीं पड़ा है, जिसने इंटरडे लगाई वो निकल गया, उसने पैसा अपना बुक कर लिया, प्रॉफिट बुक कर लिया। दैट मीन्स यहाँ पे कोई पैसा नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि ऐसे नहीं रीटेस्ट होगा, मतलब अगर प्राइस ऐसे गिरा है तो ऐसे रीटेस्ट नहीं होगा। देखिए ये फिर से यहाँ पे आया, इस लेवल पे ये फिर से आया, मगर ये इतना ज़्यादा प्राइस एक्शन करने के बाद आया। इस बात को समझिए, प्राइस ऐसा नहीं है कि इस लेवल पे दोबारा नहीं आएगा, ठीक है, आएगा, मगर प्राइस एक्शन करेगा कुछ ना कुछ, ये वाली बात है। तो ये मेरा पहला रूल था जो मैं आपको बताना चाह रही थी। आइए मैं आपको दूसरा रूल बता देती हूँ। देखिए दूसरा रूल बहुत सिंपल है। अगर आपको मार्केट में कोई लेवल दिखाई दे रहा है और आप ये देख रहे हैं कि मार्केट में इस तरीके से एक लेवल से मार्केट इस तरीके से सेलिंग डाल रहा है, यानी कि जब भी प्राइस यहाँ पे आता है तो बार बार टकराता है और फिर नीचे चला जाता है, बार बार नीचे चला जाता है। इसका मतलब प्राइस यहाँ पे सेलर बिठा रहा है और यहाँ पे मार्केट में बायर बिठा रहा है, यहाँ पे बायर पोजीशन लेके बैठा है। यानी कि ये वो सोच ये वो सोच रहे हैं, ये लोग ये सोच रहे हैं कि हम तो सबसे नीचे के प्राइस से खरीद रहे हैं और मार्केट ऊपर जाएगा, और ये लोग ये सोच रहे हैं कि हम तो ऊपर के प्राइस से खरीद रहे हैं और मार्केट जो है वो नीचे जाएगा। बस इसमें आपको यही समझने की जरूरत है कि प्राइस अगर एक लेवल से बार बार रिजेक्ट होता है that means वहाँ पे सेलर होते हैं, और प्राइस अगर एक लेवल पे बार बार सपोर्ट लेता है that means वहाँ पे बायर होते हैं। देखिए इसमें मैं तीसरा रूल आपको बताना चाहती हूँ। मान लीजिए मार्केट ने कोई डोजी बना रखी है, ये इस तरीके से मार्केट ने कोई डोजी बना रखी है, ओके, तो इसका मार्केट ने क्या किया, इसका मान लीजिए मार्केट ने ब्रेकआउट दे दिया, यानी कि यहाँ पे कोई इसने ग्रीन कलर की ऐसे कैंडल बना दी, ठीक है, इसका टॉप कटा हुआ आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है, यानी कि क्या होगा, मार्केट जाएगा तो कॉल में, मगर होगा क्या कि इसके बाद जो ये करेक्शन लेगा ना मार्केट, इसके बाद कोई ना कोई करेक्शन लेगा या कोई रेड कैंडल आएगी, तो आप ये देखेंगे कि वो जो रेड कैंडल आएगी वो जहां तक इसकी बॉडी का लो है, अगर ये कॉल के लिए है तो जो इसका बॉडी का लो है सिर्फ वहीं तक आएगी, मतलब प्राइस यहाँ तक नहीं गिरेगा, ठीक है। अगर यहाँ से ऊपर की तरफ इसने ऐसे ब्रेकआउट दे दिया है, यानी कि प्राइस ऊपर ठहर गया है, इस डोजी का ब्रेकआउट हो गया है, यानी कॉल में जाएगी ट्रेड, ठीक है, क्योंकि अब क्या हो गए, बायर्स हैवी हो गए, ठीक है, इस वजह से। मगर जो करेक्शन आएगा वो इसके लो तक आ सकता है, जहां पे इसकी बॉडी है उसके लो तक आ सकता है, इससे नीचे नहीं आ सकता। बस आपको ये तीन रूल्स ध्यान रखने हैं और इसके अलावा कोई रूल ध्यान नहीं रखना। इन रूल्स को देखते हुए हम ये पूरी चीजें करेंगे, पूरा सेटअप देखेंगे मॉर्निंग का, और बहुत आसान है, कुछ नहीं है। देखिए इसमें मैं आपको पाँच मिनट पे बताना चाहूँगी ये चीज़, क्योंकि पाँच मिनट पे कैंडल्स थोड़ा कम होती हैं तो इस वजह से क्लैरिटी अच्छी मिल जाती है। आप इसमें तीन मिनट पे, एक मिनट पे भी इसे रिकन्फर्म कर सकते हैं दूसरे टाइम फ्रेम पे जा जाके। और इसमें दूसरी बात मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि इसमें भी एसएल हिट होते हैं, एक दो बार एसएल हिट हो जाते हैं, मतलब ऐसा नहीं है हंड्रेड परसेंट स्ट्रैटेजी कोई नहीं होती, मगर फिर भी इसमें आपको 95% सक्सेस रेट मिलेगा। तो हम इसमें काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स देखेंगे, इसीलिए मैं आपसे कहना चाह रही हूँ कि आप इसमें टाइम फ्रेम बदल बदल के भी देखते रहें, कंफर्मेशन आपको मिलती रहेगी। देखिए मैं आज का ही चौबीस तारीख, आज का ही पच्चीस तारीख का एग्जाम्पल पहले लेना चाहूँगी। देखिए यहाँ पे जो पहली कैंडल आपको दिखाई दे रही है, ये वाली, ये पहली कैंडल, ये भी अपने आप में एक डोजी टाइप कैंडल है, आपके सामने है। तो इसमें यहाँ तक तो बहुत बड़ा एसएल हो जाएगा, तो इसमें हमें ये नहीं देखना है, इसमें हमें ये देखना है कि ये जो इसका बॉडी पार्ट है, ये ये इसका जो ये बॉडी है, क्या प्राइस इसको ऊपर निकालता है, क्या इसे ऊपर निकालता है। तो ये इसे ऊपर नहीं निकाल रहा है, ये किसी भी डोजी को, जैसे इसने यहाँ पे ये कॉल वालों को बिठाया, इतनी ग्रीन कैंडल्स बनाई, किसी भी डोजी का लो काट दे ये। आप अगर तीन मिनट पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे छोटी डोजी भी मिलेगी कोई ना कोई। तो जैसे यहाँ पे छोटी डोजी तीन मिनट पे मिली दिखी थी, आज का ही प्राइस एक्शन है क्योंकि, तो उसका जैसे ही लो काटा तो आप देख सकते हैं आपको कितने अच्छे पॉइंट्स मिले। और ये बहुत ज़्यादा पॉइंट्स है, मैं आपको ये टाइम फ्रेम तीन मिनट पे भी, ये प्राइस एक्शन तीन मिनट पे भी दिखा देती हूँ। ये देखिए तीन मिनट पे है ये वाला सेम प्राइस एक्शन, जैसे ही ये ग्रीन डोजी का लो कटा जैसे ही इसका लो कटा आप देख सकते हैं आपको कितने सारे पॉइंट्स मिले हैं। और ये कोई छोटे मोटे पॉइंट्स नहीं है, ये मैं आपको मेज़र करके दिखा देती हूँ। जैसे आपने यहाँ से भी ट्रेड लगाई मान लीजिए, तो ये देखिए 139 पॉइंट्स हैं, बहुत ज़्यादा पॉइंट्स हैं ये, कम पॉइंट्स नहीं है। और इसमें मैं आपको ये बात भी बताना चाहती हूँ कि देखिए ये ये भी एक डोजी है, ये वाली, इसका तो हाई काट दिया मार्केट ने, ओके, तो ये कॉल में जानी चाहिए। तो देखिए प्राइस यहाँ कॉल में तो गया है, यानी प्राइस एक्शन तो सही सिद्ध हुआ है कि भाई अगर आपने इसका हाई काटा था तो ये कॉल में तो गया है, मगर अगर आपको इसका कॉन्सेप्ट पता है ना तो आप इस चीज़ में सही प्ले कर पाएंगे। तो आइए मैं इसे पाँच मिनट पे कर देती हूँ फिर से। तो इसमें आपको एसएल भी पता चल गया और आपको ये भी पता चल गया कब ट्रेड लेनी चाहिए। देखिए इसमें क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए पहली कैंडल ही डोजी है, ये ग्रीन वाली, इसका टॉप काटा मार्केट ने और आपको कितने अच्छे पॉइंट्स दिखाई दे रहे हैं। और इसका लो जो है वो इसका एसएल हो गया। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे डायरेक्ट मूव है, ठीक है, यहाँ पे डायरेक्ट मूव है, यहाँ पे एसएल है नहीं। या आप कह सकते हैं कि ये पहली स्विंग है नीचे से आते हुए मार्केट के लिए, ये इस तरह ये पहली स्विंग है, तो आपको यहाँ तक के इसमें टारगेट मिले हैं। ओके, ये वाली चीज़ है, तो आपको अच्छे खासे पॉइंट्स इसमें कॉल की तरफ जाते हुए दिखाई दिए। अब देखिए ये तेईस तारीख का चार्ट है, इसमें मैं आपको बताना चाहूँगी कि देखिए क्या है, पूरी एक रेड कैंडल गिर रही है। जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं वो खुद ही समझते हैं ये बहुत ज़्यादा पॉइंट्स की कैंडल है, कम से कम ये होगी, अगर यहाँ से भी सेलिंग लगाई है तो ये देखिए 179 पॉइंट्स की कैंडल है, तो इतना प्रॉफिट कौन दे देगा अपना, यानी कि यहाँ पे कोई एसएल नहीं है। यहाँ पे फिर एक मार्केट ने डोजी बनाई है, इसका लो कटा है, तो आप देख लीजिए कितने अच्छे पॉइंट्स आपको इसमें दिखाई दिए। और आपको ये भी दिखाई दे रहा होगा कि बराबर में क्या हो रहा है, बराबर में यहाँ पे बायर बैठा है इस लेवल पे, ये देखिए एक ट्रेंड लाइन के रूप में मार्केट ने बायर बिठा रखा है यहाँ पे ये, तो अगर ये नीचे गिर रहा है तो इस लेवल से थोड़ा सा नीचे गिरेगा, यहाँ पे ये जो लेवल है इस लेवल से थोड़ा सा नीचे गिरेगा दस बारह पॉइंट, तो देख लीजिए इतना ही ये नीचे गिरा है। अब यहाँ पे डायरेक्ट मूव होने की वजह से यहाँ पे असल खत्म हो गए, तो इसने क्या किया, यहाँ पे इस तरह डब्लू बनाता हुआ ये ऊपर गया, यानी कि इसे पहले पैसा लगवाना पड़ा, एसएल लगवाने पड़े, तब ये फिर भी ऊपर गया है। मगर यहाँ तो पैसा है ही नहीं, तो यहाँ पे इस तरह यहाँ तक नहीं जाएगा ये। ओके, ये बात आप समझ रहे होंगे। बाईस तारीख का चार्ट देखिए, इसमें क्या है, यहाँ पे एक बहुत बढ़िया रेड, रेड कैंडल गिरी है, यहाँ पे इसने बेस में एक डोजी बना रखी है, इसका हाई कटा आप इस कैंडल पे ट्रेड ले सकते हैं। ओके, इस कैंडल पे आपको ये वैसे बहुत ऊपर वो मिल रहा है, मगर आप इसे एक या तीन पे देखेंगे और यहाँ पे एक लाइन लगा लीजिए और एक या तीन पे जाके कंफर्म कीजिए कि इस कैंडल का टॉप कट रहा है नहीं कट रहा, आपको वहां पे दिखाई दे जाएगा कि हाँ कट गया। तो जब ये यहाँ पे होगी ना कैंडल यहाँ पे, तभी आप इसमें कॉल की ट्रेड लगा लेंगे। इसमें बस आप ये बात ध्यान रखें कि अगर इसे फर्दर कॉल में जाना है तो इसका टॉप निकालेगा ये देखिए, क्योंकि ये स्विंग है ना, ये वाली जो स्विंग है पिछले दिन की स्विंग है, प्राइस इससे पुट में ऐसे चलता है ना नीचे की तरफ, ऐसे नीचे के करके चलता है, तो ये जो स्विंग है ये डाउन होती रहती है। तो ये वाली जो स्विंग है ये इससे ऐसे डाउन रहेगी। अगर इसे पुट में जाना है तो अपना ये जो रेजिस्टेंस लेवल है इसे टेस्ट नहीं करेगा, मगर इसे कॉल में जाना था तो इसने इसको ब्रेकआउट दिया और देख लीजिए उसके बाद मार्केट कॉल में ही है। तो आप इसमें फर्दर वो भी पता लगा सकते हैं कि आगे क्या होने वाला है। देखिए अब ये 19 तारीख देखिए, इसमें भी क्या हो रहा है, इसमें देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे डायरेक्ट मूव है, यहाँ पे एसएल है नहीं, यहाँ पे मार्केट में बायर बैठा है। ओके, मार्केट ने एक कैंडल बनाई, यहाँ पे इसने डोजी ले बना दी, यानी कि ये जो सपोर्ट मार्केट के पास है यहाँ पे इसने डोजी बना दी, इसका हाई कटे एक मिनट पे तीन मिनट पे आप चेक कर सकते हैं। तो आप ये देखेंगे कि इसने ऊपर कॉल की तरफ मूवमेंट दी है, मगर इसने ये टेस्ट नहीं किया क्योंकि इसे पुट में जाना था। इसने इस लेवल पे फिर से कोई डोजी बनाई, ये हरी वाली पकड़ लीजिए या ये वाली पकड़ लीजिए, कोई भी कैंडल का लो कटे जैसे ही आपको समझ जाना चाहिए कि प्राइस पुट में जाने को तैयार है। तो है नहीं है बढ़िया चीज़। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। बहुत ही इजी तरीके से आपको प्राइस एक्शन बता रही हूँ। ऑप्शंस में इस तरीके से नहीं पता चल पाती हैं चीज़ें। सुबह के मोमेंटस कैंडल्स में मन बहुत घबराता है। ये आपको बहुत ही सेफ चीज़ बता रही हूँ कि एसएल भी आपका कहाँ पे होगा। देखिए ये कैंडल आपको दिखाई दे रही है, जैसे ही इसका हाई कटा आप समझ सकते हैं मार्केट में कॉल की तरफ जाना चाहिए। ये देखिए इसने लाइन से यहाँ पे, यहाँ पे इसने लाइन से सेलर बिठा रखे हैं, यहाँ पे सेलर बैठा रखे हैं, सेलिंग आ रही है। अगर ऊपर जा रहा है तो इनके एसएल लेगा। देखिए इसी लेवल से इसने क्या किया है, इसी लेवल से रिवर्सल लिया है, क्योंकि इसे इस लेवल पे सेलर बिठाने थे ना, तो इसी लेवल से इसने सेलर लिया, रिवर्सल लिया है। देखिए अब ये जो है ये ग्रीन कैंडल बनी है, यहाँ पे इसने एक डोजी बना दी, जैसे ही इसका लो कटे, यहाँ पे तो देखिए डायरेक्ट मूव है, ये वाली, ये वाली तो डायरेक्ट मूव है, तो यहाँ पे तो एसएल है नहीं, मगर यहाँ पे तो बायर बैठा है ना, यहाँ पे तो बायर बैठा है, तो अगर ये पुट की तरफ जा रहा है तो आप देख सकते हैं इस बायर को तो लेगा, मगर इसे टेस्ट नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पे एसएल नहीं है, इस वजह से यहाँ पे डायरेक्ट नहीं है एसएल, तो इसलिए इन्हें लेगा। फिर इसने देखिए ऊपर की तरफ बाउंस बैक कर दिया है। ओके, तो एक डोजी आपको कितना वो दे सकती है। और मेरे चैनल पे डोजी के बहुत से वीडियोस हैं, अगर आपको और वीडियोस चाहिए तो market mirror कैंडल लिखिए, कैंडल के जितने वीडियोस हैं आपके सामने आ जाएंगे। और अगर स्पेसिफिकली डोजी को जानना चाहते हैं, क्योंकि डोजी का ऑप्शन सच बता रही हूँ बहुत ज़्यादा योगदान है, तो आप लिखिए market mirror डोजी, आपको सपोर्ट पे डोजी, कंसोलिडेशन में डोजी, रेजिस्टेंस पे डोजी, इस तरह के बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। अब देखिए पंद्रह तारीख का चार्ट है, यहाँ पे ये बनी हुई है कैंडल, इसका देखिए मार्केट ने लो काटा है, ये पहली जो डोजी बनी है इसका लो काटा है, तो ये मार्केट नीचे तो गया है, मगर इसने क्या किया, हमारा एसएल का ब्रेकआउट दे दिया है, यानी इस दिन हमारा एसएल हिट हुआ है। ये जो इसका बॉडी था इससे ऊपर चला गया है प्राइस, यानी कि इस दिन हमारा एसएल हिट हुआ है। अब देखिए बारह तारीख को बारह तारीख को देखिए, ये पहली इसने ये डोजी बना रखी है और यहाँ पे इसने फिर ये छोटी कैंडल बनाई है, ठीक है। तो इसका वैसे हाई तो कटा है, तो आप यहाँ पे भी ट्रेड ले सकते हैं, मगर अगर आप इसमें ये समझ गए कि हाँ आज के दिन मार्केट को ये सपोर्ट से लेना चाहिए, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि आपको और भी वीडियोस देखने चाहिए प्राइस एक्शन के। देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे डायरेक्ट मूव है, यहाँ पे एसएल नहीं है, ठीक है, यहाँ पे कोई एसएल नहीं है। तो मार्केट अगर इससे सपोर्ट लेगा, मार्केट इससे सपोर्ट लेगा, मार्केट इससे सपोर्ट नहीं लेगा, क्योंकि अगर मार्केट इससे सपोर्ट लेगा ना तो इसे फिर ये टेस्ट करना पड़ जाएगा, इसलिए मार्केट इससे सपोर्ट लेगा। ये प्राइस एक्शन के बेसिक्स हैं, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं ऑप्शंस में, इसीलिए मैं आपको ये चीज़ बता रही हूँ। देखिए जैसे नीचे की तरफ कैंडल गिरती है, ओके, लाल कैंडल गिर रही है, मान लीजिए रेड कैंडल गिर रही है, इसे मैं आपको कलर से बना के दिखा देती हूँ। मान लीजिए यहाँ पे आपके लिए ये रेड कैंडल गिर रही है, तो ऐसा तो नहीं है कि मार्केट जो है एकदम से यहाँ पे ग्रीन कैंडल बना के ऐसे हो जाएगा, ऐसा तो कभी आपने नहीं देखा होगा। आपने क्या देखा होगा, आपने ये देखा होगा कि मार्केट क्या करता है, ऐसे एक कैंडल बनाएगा, फिर एक कैंडल बनाएगा, फिर एक कैंडल बनाएगा, और उसके बाद मार्केट क्या करेगा, कोई एक ग्रीन कैंडल बनाएगा, ओके, कोई एक ग्रीन कैंडल बनाएगा, मगर इस एक ग्रीन कैंडल से मार्केट जो है वो रिवर्स नहीं हो जाता है। आप ये ज़रूर देखेंगे कि मार्केट एक बार और इसका लो निकालेगा। ये होती है ट्रैपिंग कैंडल। इसीलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि मार्केट यहाँ से सपोर्ट नहीं लेगा तो फिर वो ट्रैप कैसे करेगा। मार्केट को यहाँ से सपोर्ट लेना पड़ेगा अगर मार्केट को कॉल की तरफ जाना है तो। इसकी वजह से ये भी पता चल रहा है आपको कि फर्दर मार्केट ने कॉल की तरफ ही जाना है। देखिए इस यहाँ पे इसने सपोर्ट ली, यहाँ पे सपोर्ट पे इसने छोटी सी डोजी बनाई, जैसे ही इसका हाई कटा, जैसे ही इसका हाई कटा, आप देख सकते हैं मार्केट ने कितनी अच्छी कैंडल यहाँ पे दी है। फिर यहाँ पे इसने जो छोटी सी डोजी बना दी, जैसे ही इसका लो कटा, देख सकते हैं मार्केट ने कितना अच्छा यहाँ पे वो दिया है, ठीक है। अब भी मार्केट ने जब मार्केट यहाँ पे गिर रहा है तो इसे टेस्ट नहीं किया है, मार्केट ने क्या किया है, मार्केट ने यहाँ पे देखिए इस लेवल पे बायर बैठ रहा है नहीं बैठ रहा, कितनी ज्यादा बाइंग आ रही है इस लेवल से। मार्केट ने इस लेवल को निकाला है सिर्फ, देखिए यहाँ तक निकाला, फिर ये विक ऊपर उठा ली, इस लेवल को टेस्ट नहीं किया है। इस बात के फर्क को समझिए आप, आपको मैं इससे दिखा देती हूँ। देखिए ये ऊपर है, ये ऊपर है और ये यहाँ पे है, ओके। तो बहुत फर्क है इन चीज़ों में। अगर आपको ऐसी डीप नॉलेज चाहिए ऑप्शंस की तो आप टेलीग्राम पे मुझसे संपर्क कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे दो कैंडल्स गिर रही हैं, ठीक है। पहली कैंडल यहाँ पे डोजी की है, इसका लो ही कटा है, मतलब पहली कैंडल यहाँ पे जो है उसका लो ही कटा है, ओके। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या है, मार्केट इस तरह पुट में आया है।
ओके, फिर यहाँ पे क्या हो रहा है, देखिए इस लेवल पे मार्केट में सपोर्ट बैठा था पिछले दिन, तो मार्केट ने जब इतना सपोर्ट यहाँ पे इतना बायर उस दिन बैठा था दस तारीख को, तो आज के दिन भी यहाँ पे बाइंग तो आएगी ही ना। तो देखिए मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, फिर से बाइंग बिठाई। तो देखिए यहाँ पे बायर हो गया, यहाँ पे बायर हो गया, और ये तो इतनी डायरेक्ट मूव है कि यहाँ पे एसएल है ही नहीं मार्केट में, तो यहाँ तक तो जा ही नहीं सकता। तो देख लीजिए फिर जब इतना पैसा पड़ा है यहाँ पे, तो क्या मार्केट उसे लेने नीचे नहीं आएगा? ऑब्वियसली आएगा। तो देख लीजिए मार्केट नीचे की तरफ गिरा है। आपको ये जो चीज़ है ना, इतनी बड़ी बड़ी कैंडल्स जो ये गिर रही हैं, इससे खुद ही ये समझ में आएगा कि मुझे रेडी रहना है पुट की ट्रेड के लिए, मुझे इसमें नहीं फंसना है। बस किसी भी कैंडल का आपको लो कटता दिखाई दे, आप बस इसमें आराम से पुट ले सकते हैं। देखिए ये कुछ नहीं है इसमें, बहुत इजी है। देखिए यहाँ पे बड़ी कैंडल गिरी है, यहाँ पे एक डोजी बनी है, इसका हाई कटा है, आपको कॉल की तरफ के टारगेट्स मिले हैं, मगर ये यहाँ तक नहीं मिलेंगे क्योंकि ये बहुत बड़ी कैंडल है, इसका हाई नहीं काट पाएगा मार्केट इस तरीके से एकदम से। इसे इसका लो निकाल के पहले सेलर को अट्रैक्ट करना पड़ेगा। ये देखिए इसने सेलर को अट्रैक्ट किया, उसके बाद ये जो भी प्राइस एक्शन करे, ये एक ही दिन में ज़रूरी नहीं है कि एक ही दिन में हो जाए, ये दो तीन दिन में भी हो जाता है। मगर आपको इसमें ये रेडी रहना है, जब इतनी बड़ी कैंडल है कि मुझे पुट के ट्रेड के लिए रेडी रहना है। जब आपको इस डोजी का लो कटता दिखाई दे तो आप इसमें आराम से ट्रेड ले सकते हैं कि अब तो मार्केट कम से कम इसका लो तो ज़रूर निकालेगा। देखिए कितने सारे एग्जाम्पल्स मैंने आपको बताए हैं। ये भी देखिए बहुत ईजी है, ये बड़ी कैंडल गई है, यहाँ पे ये डोजी बनी है, ठीक है। इसके पैरेलल मार्केट ने और कैंडल्स बना दी, तो किसी भी कैंडल का लो कटे, जैसे ये ग्रीन कैंडल है इसका लो कटे, आपको मार्केट पुट में ज़रूर आता हुआ दिखाई देगा। मगर जैसे ये रेड कैंडल मैंने यहाँ पे आपको बताई थी कि ये इतनी बड़ी रेड कैंडल गिरी है, ऐसे ये बहुत बड़ी ये हरी कैंडल है, तो मार्केट ऐसे नहीं आ जाएगा एकदम से। तो you have to be ready for the call trade. तो इसमें आप किसी भी कैंडल का हाई कटता हुआ देखें, आप देख सकते हैं इस कैंडल का हाई कटा है, आपको मार्केट कॉल में जाता हुआ दिखाई देगा, कम से कम इसे तो ज़रूर निकालेगा। ओके, तो आप देख लीजिए इसमें क्या हुआ है, ये देखिए इसका हाई निकाला है मार्केट ने। ओके, अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। देखिए ये एक कैंडल है, इसका हाई काटा है मार्केट ने, आप देख लीजिए कितने सारे पॉइंट्स मार्केट के आपको मिले हैं, और ये भी डोजी टाइप कैंडल ही है। ओके, अगर आपको इसमें डिफ़िकल्टी हो रही है, नहीं समझ में आ रही है, नहीं पकड़ पा रहे हैं, कोई बात नहीं। ये देखिए एक लंबी कैंडल बन रही है, एक लंबी कैंडल बन रही है, उस लंबी कैंडल के बाद मार्केट ने एक डोजी टाइप कैंडल बनाई है। आप ये देखिए इसका हाई कट रहा है, इसका लो कट रहा है। देखिए यहाँ पे तो लो कट रहा है, आप एक मिनट पे कंफर्म कर सकते हैं, ठीक है। इसका लो कट रहा है, यहाँ पे एक लाइन लगा दीजिए, एक मिनट के चार्ट पे चले जाइए, आपको दिखाई दे जाएगा, वहाँ पे पहले ही दिखाई दे जाएगा कि इसका लो कट गया। बस आप इसमें आराम से पुट की ट्रेड लगा सकते हैं। देखिए ये है पाँच तारीख का चार्ट, ये लास्ट चार्ट है क्योंकि काफ़ी सारे बता दिए मैंने। ये देखिए, ये भी एक वैसी ही कैंडल है जैसे आज के मार्केट में बनी थी। आपको यहाँ तक नहीं देखना है क्योंकि ये तो बहुत बड़ी कैंडल है। आप ये देखिए कि ये जो बॉडी है इसका हाई कटता है, लो कटता है, या और कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है, इसका लो कटा ना, इसका लो कटा, ये तो नहीं कटा, इसका लो कटा, तो आप देख लीजिए मार्केट ने आपको अच्छे खासे पुट के पॉइंट्स दिए हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, और अगर अब तक वीडियो की भावना में नहीं ना बहे हैं तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए, वरना एक इमोजी दे सकते हैं। और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो। और अगर आप और ज़्यादा समझना चाहते हैं ऑप्शंस के प्राइस एक्शन को और ज़्यादा सीखना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे मुझसे संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है कृपया उसे ही क्लिक करके आइएगा। देखिए ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसमें 5929 सब्सक्राइबर्स हैं और ये नमस्ते का साइन बना हुआ है। कृपया इसी चैनल पे आइएगा और आपको मेरे ये जो मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ ये भी दिखाई देगा। ये मेरे कोर्स का वो है, इसमें मैं कोर्स में क्या-क्या बताती हूँ ये, ठीक है, तो आप ये देख सकते हैं। और उस पर आपको ये नहीं मिलेगा, इसलिए इससे भी आप ऑथेंटिकेशन का वो कर सकते हैं। और सब्सक्राइबर काउंट भी बता रही हूँ कि 5900 के करीब सब्सक्राइबर्स हैं। तो यही था वीडियो, अगर आपको अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe. आप टेलीग्राम पे आके हमारी एक्टिविटीज़ चेक कर सकते हैं। इसी आशा के साथ आपसे विदा लेती हूँ। Thank you very much.